OLE, the utopian world of online education.
Hello students, welcome to OLE. आज हम conjunctions को पढ़ेंगे। conjunctions क्या होते हैं? conjunctions जॉइनिंग वर्ड्स होते हैं, पुल होते हैं, सेतु होते हैं, जो दो शब्दों को या दो सेंटेंसेस को जोड़ के इफेक्टिव कम्युनिकेशन बनाते हैं। स्टूडेंट्स, कम्युनिकेशन कभी भी खाली स्पोकन नहीं होता है। जो आप लिखते भी हैं वो भी कम्युनिकेशन होता है, रिटन कम्युनिकेशन होता है। तो conjunctions ग्रामर का वो हिस्सा है जो बांध या ब्रिज का काम करते हैं सेंटेंसेस को बनाने में। इनके बिना भी सेंटेंसेस बनते ज़रूर हैं, ऐसा मैंने नहीं कहा कि ये सेंटेंसेस को बनाने में काम आते हैं, इनके बिना हमारा गुजारा नहीं है। गुजारा तो नमक रोटी खा के भी है ना स्टूडेंट्स, लेकिन अगर आपको अपने बोलने में, अपने लिखने में ज़्यादा अच्छा प्रभाव निकालना है, ज़्यादा निखार लाना है, तो conjunctions पे पकड़ होनी बहुत ज़रूरी है। सेंटेंसेस की जो खूबसूरती होती है, जो प्रभाव होता है आपकी बातों का, वो conjunction से निकल के आता है। चलिए शुरू करते हैं। नीदर नॉर, आपने देखा यहाँ पे नीदर नॉर जोड़ों में लिखा है, मतलब पेयर में लिखा है, अकेला conjunction नहीं है। अकेला conjunction होता whether, as long as, etcetera etcetera. यहाँ पे हम लोग नीदर नॉर को पढ़ रहे हैं। Neither nor is always called as plural conjunctions, right? They are in pair. Neither nor, neither का मतलब ही होता है ना, नॉर का मतलब ही होता है ना। आपने देखा होगा कि घर में कोई खाना बना है तो मम्मी ने कहा बेटा लौकी की सब्जी बनी है और करेला बना है, क्या दूं तुम्हें खाने में? और आपको तो लौकी की सब्जी भी नहीं पसंद है, करेला भी नहीं पसंद है, तो आपने क्या कहा मम्मा से? Neither I will eat bottle gourd, bottle gourd is lauki, mm, mm, नहीं अच्छी लगती ना। Nor I will eat bitter gourd, bitter कड़वा, कड़वा क्या होगा यहाँ पे? करेला, कड़वा करेला, ठीक है। तो आपने बोला नॉर बिटर गोर्ड।
ठीक है, तो आपने दोनों में ना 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 किया, मतलब मुझे नहीं खाना, ना तो मुझे लौकी खानी है ना मुझे करेला खाना है। तो मम्मा ने कहा चलो कोई बात नहीं, फ्रिज में सुबह की तुरई पड़ी है। सत्यानाश, उस पे सवा सत्यानाश, करेला लौकी फिर तुरई। तो आपने कहा मैं ये भी नहीं खाऊंगा। तो दो बार तो आपने दो बार दो चीजों को मना किया, तो आपने कहा ना लौकी ना करेला। अब आपको कहना है ना लौकी ना करेला ना तुरई। तुरई को बोलते हैं रिज्ड गोर्ड। ठीक है, तो आपने कहा I will neither eat bottle gourd nor bitter gourd nor ridged gourd. ठीक है, तो नीदर का मतलब ही है ना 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 ना। तो मम्मा ने कहा अच्छा बाबा तुम्हारे तो बड़े नखरे हैं, अच्छा बताओ क्या बना दूं तुम्हारे लिए। तो आपने मौके का फायदा उठाते हुए कहा, तो आपने मौके का फायदा उठाते हुए कहा कि या तो मेरे लिए मैगी बना दो या मेरे लिए आलू का पराठा बना दो। ठीक है, तो अब या या में आपने क्या यूज किया, नीदर तो नाना होता है, ना ना ना, यहां पे आपने यूज किया ईदर। स्टूडेंट्स अक्सर मुझसे बच्चे पूछते हैं मैम नीदर सही है या नाइदर सही है, ईदर सही है या आइदर सही है। आप बताइए क्या सही है, सोचिए सोचिए। दोनों सही हैं, फर्क सिर्फ उच्चारण का है, फर्क सिर्फ प्रोनाउंसिएशन का है। नीदर नाइदर में वही फर्क है जो कि अंग्रेजों में और अमेरिकन्स में है। जो फर्क ब्रिटिशर्स ब्रिटिश में है और अमेरिकन इंग्लिश में है, वही फर्क है, प्रोनाउंसिएशन का फर्क है। अदरवाइज वर्ड्स दोनों ही सेम हैं। So neither is also correct, neither is also correct, either pronunciation is also correct, either is also correct. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो आपने कहा या तो मैगी बना दो या मेरे लिए आलू का पराठा बना दो। अब मैम आलू का पराठे की इंग्लिश क्या लिखेंगी आप? मैगी तो भाई मैगी है। आलू का पराठा विल रिमेन आलू का पराठा even if you write it in your notebooks और यू स्पीक. स्टूडेंट्स एक बात समझिए, जो हमारी क्विजीन्स होती हैं या हमारे जो डिशेस के नाम होते हैं, लोकल, इंडियन, स्पेनिश, उनके नाम चेंज नहीं होते हैं। आलू का पराठा मैक्सिमम हम देखते हैं रेस्टोरेंट के मेन्यू में स्टफ्ड आलू पराठा हो जाता है, स्टफ्ड पराठा हो जाता है, स्टफ्ड पोटैटो पराठा। पराठे की कोई इंग्लिश नहीं हो सकती। डू यू अंडरस्टैंड? ठीक है, तो आपने कहा either I will have Maggi और you make आलू का पराठा। कोई आपको ये नहीं कह सकता है कि आपने आलू का पराठा कैसे बोल दिया हिंदी में, नहीं बोल सकता, क्योंकि वो एक खाने का नाम है और खाने के नाम एक्चुअली प्रॉपर नाउन्स होते हैं, they need not be changed. अगर आपका नाम संभव है तो कोई संभव को पॉसिबल तो नहीं बुलाएगा ना इंग्लिश में, हे पॉसिबल कम हियर, आपको वो संभव ही बुलाएगा। तो जैसे आपका नाम कोई नहीं चेंज कर सकता, वैसे ही खानों के जो नाम होते हैं उनको हम आराम से बहुत comfortably as it is English में बोल सकते हैं। क्लियर हो गया? Now whether और नॉट, वेदर और नॉट, आपने देखा होगा कभी मम्मी ने आपसे कहा या पापा ने कहा तुम चुप रहोगे या नहीं, कभी डांट के बोला है ना, तो इंग्लिश में कैसे बोला होगा पापा ने? Whether you will keep quiet और नॉट. मम्मी से पूछो आज खाना बनाएंगी या नहीं, सारा दिन मोबाइल में घुसी रहती हैं। सो, पापा ने आपसे कहा आस्क मम्मी और नॉट, तुम खाओगे या नहीं, whether you will eat और नॉट. पापा से पूछो बाजार चलेंगे या नहीं, ठीक है। ऐसे हम लोग वेदर और नॉट से सेंटेंसेस बना सकते हैं। अब वेदर और नॉट का एक और एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ। वेदर और का, जैसे हम लोग कहते नहीं है क्या बच्चे क्या बूढ़े दोनों ही परेशान हैं। आजकल हम लोग कहते हैं ना, एक ज़माना था जब खाली बड़े और बुजुर्ग परेशान होते थे, चिंता करते थे। आजकल छोटे-छोटे बच्चों को पूछो, कहेगा मैं बहुत टेंशन में हूँ। छोटे बच्चे को भी टेंशन हो जाता है, स्ट्रेस हो जाता है आजकल। तो क्या बच्चे क्या बूढ़े, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे वेदर और की ही conjunction यूज होगा। वेदर चिल्ड्रन और elders both are stressed, ठीक है। यहाँ पे मैंने नॉट नहीं लगाया, यहाँ पे हम खाली वेदर और को ही यूज कर रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं not only but also. Not only but also में स्टूडेंट्स आप देखिए एक काम तो होता ही है, साथ-साथ दूसरा काम भी होता है। Not only but also. अभी बात चल रही थी ना कि मम्मी ने आपसे पूछा कि तुम क्या खाओगे, मैगी बना दूं या आलू का पराठा। मान लीजिए मम्मी ने आपसे पूछा मैगी बना दूं या आलू का पराठा खाओगे, तो आपके मन में आया लालच। आपने कहा यार मन तो मैगी खाने का भी कर रहा है, लेकिन आलू का पराठा भी मम्मी अच्छा बनाती हैं, मैं खाऊंगा दोनों। तो आपने कहा मम्मा I'll eat not only Maggi but also आलू का पराठा। ठीक है ना? अब मम्मा के तो आप लाडले हो, मम्मा ने आपको दोनों बना के दे दिए। सेंटेंस कैसे बनाया? ठीक है, I'll eat not only Maggi but also stuffed paratha. ठीक है, तो not only but also conjunction हम तब यूज करते हैं जब एक के साथ दूसरा भी साथ में काम या बात हो रही हो। Not only you are intelligent but also beautiful. तुम सिर्फ इंटेलिजेंट ही नहीं हो पर साथ में सुंदर भी हो। Not only you are intelligent but also beautiful. चलिए आगे बढ़ते हैं। एक देखने वाली बात यहाँ पे ये है कि not only but also की जब हम conjunction यूज करते हैं तो उसमें डिड, डू और डस का प्रयोग नहीं करते हैं। ऑल्दो येट, ऑल्दो येट या दो येट। स्टूडेंट्स, फिर एक कंफ्यूजन क्रिएट हो गया कि ऑल्दो सही है कि दो सही है, दोनों सेम है। कुछ लोग ऑल्दो यूज करते हैं, कुछ लोग दो यूज करते हैं, बोथ आर करेक्ट। ठीक है, ऑल्दो दो का मतलब होता है यद्यपि ऐसा फिर भी ऐसा, हालांकि ऐसा फिर भी ऐसा। जैसे कि आ, वो जगह महंगी है, मान लीजिए आप कहीं खाना खाने जाते हैं, कोई रेस्टोरेंट है, कोई ईटिंग जॉइंट है, तो आपने कहा वो जगह महंगी है पर खाना अच्छा है, तो आपने क्या लगाया? हालांकि वो जगह अच्छी है पर, तो येट हमने कब यूज किया? जब हम पर का प्रयोग करना चाह रहे हैं। ऑल्दो वो जगह, अब जगह हम मान के चल रहे हैं कि रेस्टोरेंट या ईटिंग जॉइंट की बात हो रही है, एक्सपेंसिव या costly. Although that place is expensive, yet the food there is tasty. The food there is tasty. यद्यपि वो जगह महंगी है, ज़्यादा पैसे लगते हैं खाने के, लेकिन वो जगह अच्छा खाना प्रोवाइड करती है, प्रदान करती है। ठीक है, अब आते हैं बोथ और एंड। एंड अलग से भी यूज होता है स्टूडेंट्स, और बोथ के साथ जब हम यूज करते हैं तो वो हो जाता है जॉइंट conjunction. जॉइंट conjunction मतलब दो कंजंक्शंस साथ में यूज हो रहे हैं। तो बोथ स्टूडेंट्स, एक चीज गौर करिएगा, ध्यान दीजिएगा, जब भी हम बोथ और एंड साथ में यूज करते हैं तो हमेशा बोथ पहले आता है, एंड बाद में आता है। ये गलती हम लोग अक्सर करते हैं। तो बोथ और एंड में always use the word both first and then move on to and. This is a technical aspect many of us while writing or speaking forget. चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। दो भाई हैं, दोनों अच्छा डांस करते हैं, ठीक है। तो हमें कहना है कि नरेश और मोहित, एक भाई का नाम नरेश, दूसरे का मोहित। नरेश और मोहित दोनों अच्छा डांस करते हैं। तो हम सेंटेंस कैसे बनाएंगे? बोथ से शुरू करेंगे हम लोग। बोथ नरेश, अब लिखेंगे एंड मोहित अच्छा डांस करते हैं, डांस वेल। ठीक है स्टूडेंट्स, दोनों जब हम यूज करेंगे तो हमेशा बोथ पहले लगाएंगे एंड बाद में लगाएंगे। ठीक है, मूविंग ऑन, हम बात कर रहे थे सो एज और एज एज की। यहाँ पे स्टूडेंट्स हम ये तब यूज करते हैं ये कंजंक्शंस जब हमें कंपैरिजन करना हो, तुलना करना हो। जैसे मैंने देखा कि कोई व्यक्ति है जो बहुत ज़्यादा गरीब होने का दिखावा कर रहा है, तो मैंने कहा वो उतना गरीब है नहीं जितना कि दिखावा कर रहा है। यानी कि काम दो हो रहे हैं, एक तो जो वो दिखा रहा है और दूसरा जो रियलिटी है। ठीक है, तो मैं कह सकती हूँ he is not so poor as he pretends to be. Pretend का मतलब यहाँ होता है दिखावा करना, as he pretends to be.
He is not so poor as he pretends to be. वो उतना गरीब है नहीं, तो नहीं के लिए हमने क्या लगाया? नॉट। अब हम आते हैं एज एज पे। एज एज conjunction हम पॉजिटिव और नेगेटिव सेंटेंसेस दोनों ही बनाने के लिए यूज कर सकते हैं। जैसे कि so as is always used for negative sentence formation, positive as as और नेगेटिव भी बन सकता है। क्लियर हो गया? लाइक एज एज, अगले ने कहा नहीं नहीं my dear friend, वो उतना ही गरीब है जितना कि दिखाता है। ठीक है, मेरी बात किसी ने काटी मान लीजिए, तो अगले ने कहा he is as poor as he shows. आप गौर करिए स्टूडेंट्स, मैंने शोज वर्ड यूज किया इंस्टेड ऑफ प्रिटेंड्स, क्योंकि मैंने कहा था वो उतना गरीब है नहीं जितना कि दिखावा करता है, तो दिखावे के लिए हमने वर्ड किया यूज प्रिटेंड। मेरे दोस्त ने कहा नहीं, वो उतना ही गरीब है जितना कि दिखाता है। दिखावा तो मैंने सोचा ना, मेरे फ्रेंड ने कहा दिखाता है, तो he is as poor as he shows. Clear हो गया ये conjunction का इस्तेमाल कैसे करेंगे हम लोग? अब हम आते हैं एज if पे। हम्म, बात तो ऐसे कर रहे हो जैसे अमिताभ बच्चन हो, हम्म, पैसे तो ऐसे खर्च करते हो जैसे मुकेश अंबानी हो, जैसे कि, यही तो है एज if. तो देखो मुझे मालूम है तुम्हारी असलियत, तुम तो ऐसे बात कर रहे हो जैसे तुम ऐश्वर्या राय से मिलकर आए हो, राइट? जैसे कि, तो मैंने कहा बात तो ऐसे कर रहे हो जैसे कि मुकेश अंबानी हो, या कोई पैसे तो ऐसे खर्च करता है जैसे कि वो मुकेश अंबानी है, तो जैसे कि कैसे यूज करेंगे? He spends money as if he is Mukesh Ambani. मतलब वो इतना खर्चा करता है जैसे उसके पास मुकेश अंबानी जैसा ज्यादा पैसा है। लास्ट वाला, लास्ट कंजंक्शंस के चैप्टर का लास्ट, अदरवाइज। सुनो, ठीक से बात करो वरना नहीं, ये मैं आपसे नहीं कह रही हूँ, पर आपने बहुत एक्सपीरियंस किया होगा ये। आपके दोस्त ने आपसे थोड़ी भी टेढ़ी बात करी तो हम धमकी देते हैं ना, उसको बताते हैं भैया हम्म प्रॉपर, हाँ प्रॉपर। तो कैसे करते हैं इंग्लिश में अगर बोलना हो तो क्या यूज करेंगे अदरवाइज? या मम्मी ने कहा सुनो पढ़ाई कर लो वरना चॉकलेट जो लाई हूं ना तुम्हारे लिए वो दूंगी नहीं, तो वरना की इंग्लिश conjunction में कैसे यूज होती है? अदरवाइज।
Listen, you better finish your work, otherwise I'll not talk to you. मतलब सुनो, बेहतर होगा अपना काम खत्म कर लो। यू बेटर मतलब बेहतर होगा, बेहतर होगा अपना काम खत्म कर लो, वरना मैं तुमसे बात ही नहीं करूंगा। ठीक है, वरना मतलब एक सीधी सीधी खुल्लम खुल्ला आपने चेतावनी दे दी सामने वाले को। क्लियर? तो ये था आज का चैप्टर कंजंक्शंस पे। आई होप आपको समझ भी आया और आपने एंजॉय भी किया, और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इसको अपनी लाइफ में यूज़ भी करेंगे। Thank you so much, bye bye for now.